हेलो मेरे फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप सभी का हमारे आज के डिस्केशन में फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग को पता है यह हमारा जो यूट्यूब चनल है इस पर हम लोग रोज मिलते हैं और प्रिवियस कई दिनों से हम लोग एक्जाम में जो प्रिवियस यह जो पूछे गए हैं 2007 से लिए 2019 तक के बीच में जितने भी मेकैनिकल इंजिन्रिंग के जो टेक्निकल कोश्चन्स पूछे गए हैं लगभग 3100 से भी ज्यादा को डील कर रहे हैं और आपके लिए एवरी डेय आपको सौ से ज्यादा कोश्चन्स आपको मिल जाते हैं यहां पर हमारे चैनल अनकेडमी गेट पर तो आईए फ्रेंड्स आपका स्वागत है आज के हमारे इस आज के इस इवेंट में में मेगा रिविजन ओफ से जेयन मेकै कि अभी तो हम लोग यह जो इवेंट अभी जो हम लोग देख रहे हैं यह हमारे यूट्यूब चैनल अनकेडमी गेट पर देख रहे हैं और यह एकदम फ्री ओफ कॉस्ट है सभी के लिए बिना किसी पेमेंट किये हुए आप लोग इसको देख सकते हैं लेकिन जैसा कि अगर हम आपसे कुछ एक बहुत ही एफोर्डिवल प्राइस पर हम लोग कुछ आपको एवलेबल कराएं तो वो कितना शांदार होगा तो फ्रेंड्स आप लोग को जानकारी के लिए मैं बता भी दूं और आप मेंसे कई लोग को पता भी होगा कि हमारा यह जो यूट्यू कि अजय कर ददेंट के नाम से जाना जाता है पर अब इसमें क्या होता है अब फ्रेंट के हम लोग template कर सकते हैं बार फेको 12 12 सकते हैं और अगर आप सæकते हैं plus पर कोई भी सम्टूजू करने से पहले मेरा रंफरल कोड सरवेश 11 का यूज करते हैं मेरे रंफर बोड सरवेश 11 या एक और मेरा सरवेश 10 कि इसका अगर आप यूज करते हैं इन दोलों मेन से कोई भी season अगराप यूज करते हैं तो इससे आपको 10% का इंस्टेंट डिसकाउंट मिलेगा तो यह इन दुनों में से आपको भी कोड यूज कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और यहां पर मैं आपको बता दू कि प्लस कोर्सेज यूज करने का सबसे बड़ा फायदा क्या होता है कि एक सिंगल सब्सक्रिप्शन में ही आपको मल्टिपल कोर्सेज मिल जाते हैं आपको ऐसा नहीं है कि त्योरी ओप मशीन के लिए अलग से जोइन करना पड़ेगा या फिर आपको धरमोडायनमेक्स या प्रोडॉक्शन या इनल्श्चुल सबकि लिए अलग-अलग आपको सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा फ्रेंट्स आपएक सिंगल सब्सक्रिप्शन लेते हो और टाइमपीरियर्ट क्या रखना है ये आपके हाथ में ंस आपके आपके पास एक महिना तीन महिना च्छा महिना एक साव ऑर दो साल यह कई सारे अलग- político ऑनके पास डीयृेसिन में उसकी बात आपके पास और दो साल यह पांच अलग- juryकरियंटव 12 हो छीजरी भी इस यह जो और है लेयक कर सही लगती हो अपनी प्रिपरेशन की लेवल और अपने टारिट के हिसाब से उस जए।योडस्वरेशन को आप चूज कीजिये और उस ढे स्चॏरेशन में और्पर जितने भी मॉतिपल dernière हो पसंद हमें से सबस्ची को आपूँडसन चलते हैं यहां पर कई सारी मनें करेंगे पीचर के साथ आपको डारेट इंटरेक्शन करने का मौका मिलता है प्रिविएस इयर्स में जो पूछे गये हैं वो उनको डिसकस करते हैं तो फ्रेंट्स देखिए अभी हम प्रिविएस यर्स के कोश्चन से तो डिसकस कर रहे हैं ठीक ना ऐसे ही अब जब यह सा कोड है सर्वेश 11 या फिर सर्वेश टेन कर दोंस पर आपको तैन पर्संट का रही डिसकाउंट मिलेगा यहां पर भी 10% इसको भी इस्तिमाल करने पर 10% off मिलता है और सरवेश 11 को यूज करने पर भी 10% का ही off मिलता है तो जैसा आप उस course को जोईन कर लें तो आईए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने आज की discussion को और देखते हैं इन questions में क्या बुच्छा गया है सबसे पहले पर यहां पर कहा गया है। 설ज सबसे आप यहां पर कहा गया हैículos 21 project यहां पर आपसे क्या जा रहा है कि एक ऐसा स्टील जिसमें 12%, क्रोमियम और 8% पर्सट निकिल हो उसे क्या stick stainless steel okay अगला portion है दाइल्टिमेड स्ट्रेंथ और श्टील इन टेंशन इन कंपेयर टु शीर ते कि नुद फ्रेंट्स इन कंपेयर टु सीर इस इन दा रेशियो और तो कल ही हम लोगों ने देखा था फ्रेंट्स कल ही हम लोगों ने देखा था कि जब कभी आपके पास कि शियर स्ट्रेंथ पूछी गई थी कि स्टील की कल ही एक कोश्चन आपका प्रिवियस येर में कभी पूछा गया था उसको और में डिसकस किया था कि कि स्टील की जो शियर स्ट्रेंथ होगी वो क्या होगी कि टू बाइ थ्री टेंग्स होगी किसके टेंसाइल स्ट्रेंथ और स्टील के कि टेंसाइल स्ट्रेंथ माल लिया हमारे पास कुछ जैसे माल लिए कुछ तीन सो मेगा पास्कल या थीन एजार मेगा पास्कल है तो इसमें आप टू बाइ थ्री का मल्टिप्लाइ कर दें तो यह आजाएगा शियर स्ट्रेंथ आजाएगा हमारे पास कुछ दो हजार मेगा पास्कल इस टैप एक जाम्पल हमने ले लिए ओके फिर्ट्स तो अब आपसे कह कह रहा है कि टेंशन के कंपैरिजन में शियर का निकालना है तो यह चीजा आप इधर ले जाएगे नीचे में और यह जो टू बाइ थ्री है इसको इधर ले जाए तो थ्री उपास जाएगा टू नीचे आ जाएगा तो बस आपके पास क्या आ जाएगा टेंसाइल बाइशियर ओफ इस्टील ये क्या जाएगा ये जाएगा थ्री बाइट्टू कि ये बुर्फण प्री बैट्टू ओके यह आगे आगे बढ़ते हैं नेट्स आपसे पूछी गई थी पूछा क्या है 2017 में कि इस टील कंटेनिंग पर्लाइट एंड फिराइट इस वह स्टील जिसमें पर्लाइट और फिराइट यह कि दोनों हों वो क्या वो टुफ होता है क्या वो हाड होता है क्या वो सौफ पर्लाइट और फिराइट वो एक सौफ्ट इस पूछ आगे बढ़ने पर एक ऐसा स्टील जिसमें carbon percentage 0.8 से कम हो उसे हम लोग क्या कहेंगे क्या उसे हम लोग eutectoid steel कहेंगे या उसे हम लोग hypo eutectoid steel कहेंगे या उसे हम लोग austenite कहेंगे या उसे हम लोग hyper eutectoid steel कहेंगे तो friends आप लोगं को अच्छे से पता होगा कि 0.83% से कम जब रहता है carbon content तो उस टाइप के स्टील को हम लोग हाइपो युटक्टॉइट कहते हैं ठीना फेंट उसे हम लोग हाइपो युटक्टॉइट कहते हैं रेंज आप लोगों को पता होगी कि जीरो से शुरू करके कि तू पॉइंट वन पर्संटेज यह है और यह है जीरो पॉइंट एट पर्संटेज यह दोनों तो हैं तो यह स्टील ही बस यह वला हो गया हाइपो यह हुडश्य हाइपो testताओ को … यह दोनों तो हुडश्य होगी हाइपोड़। यह हो गया है पर- Independence Day आपको यह चीज याद रखेगा मेरे ख्याल से मैकसमम यादब रखेगा, यहाँ पर आपसे कह रहा है कि बिलो 0.8 परसेंट 0.8 परसेंट से कम यह यहांनी यह वाले दीजन की आपसे बात कर रहा है तो वह हो गया सीमेंट है कि पुछा गया है कि इसथी की हर्डेस की हृड्नेश करती है किसके उपर हर्डनेश औस इपाण द्यूंद मांट और हाड्नेश ऑफ टीज डिपैंड़ आपन दे अमानेश सिमेंटाइट सिमेंटाइट के उपर स्टील की हार्डनेस डिपेंड करती है अगला कोशन पुछा गया है एक होट शॉर्ट मिटल इस एक ऐसा मिटल जो गरम कर रखा हो और शॉर्ट मिटल हो वो कैसा होता है वो जब ठंडा होता है तब बिटल होता है या जब गरम होता है तब बिटल होता है या फिर हर कंडिशन में बिटल लेता है या फिर हाई टेंपरिचर पर डख्टाई होता है फ्रेंट्स एक शॉर्ट मिटल जो होता है वो गरम करने पर बिटल के बिटल स्टेट बनेता है ओके नेक्स कोशन पूछा गया है नेक्स कोशन पूछा गया है कि एरिक्षन टेस्ट जो होता है वो किस लिए किया जाता है किसी भी माटेरियल के उपर एरिक्षन टेस्ट जो होता है वो किस लिए किया जाता है क्या वो हार्डनेस चेक करने के लिए करते हैं या बेंडिंग चेक करने के लिए करते हैं या फिर कपिंग टेस्ट के लिए करते हैं कपिंग टेस्ट मतलब कि किस मटियल का कब बनाया जा सकता है कब बनाएं कि क्लिका करते हैं हम लोग डीप ड्रोइंग करते हैं ऐसे हमारे पास जैसे यह आउटर वाली जो दिख रही है आपको यह वाली ऐसे हमारे पास कोई एक प्लेट होती है उसको हम लोग क्या करते हैं करते हैं एक प्लेट होती है जिसको हम लोग एक पंच लेकर के आते हैं और उस पंच से दबाते हैं तो जब इसको दबाते हैं तो क्या होता है कि धीरे धीरे यह जो प्लेट होती है यह धीरे धीरे बेंड होते होते धीरे धीरे एक कप का शेप ले ले लेटी है तो यह चीज हो सकती है इस मटेल के उपर यह नहीं हो सकती है इसी टेस्ट को हम लोग कहते हैं कपिंग टेस्ट और यह आपका एरिक्सन टेस्ट से या ऐसे टेस्ट करते हैं आगे पूछा गया है कि इन में से कौन सा मटेरियल एक थर्मो सेटिंग मटेरियल नहीं है नौट ए थर्मो सेट मटेरियल नौट ए थर्मो सेट मटेरियल क्या यह फेनॉल या फिर फॉर्मेल डिहाइट या बेकलाइट और या फिर नायलॉन तो बड़ी आसानी से आप बत आसकते हैं फ्रेंड्स नैलोन है थर्मोस अटिंग मटेरियल नहीं नहीं जो ओब इस नोट एक थर्मोके अगे बढ़ें यहां पर अगले कोश्चन में हमसे पूछा गया है कि इन में से कौन एक तर्मो ललांस्टिक मतेरियल नहीं which of the following is not a thermoplastic material इन में से कौन सा thermoplastic नहीं है क्या polyethylene या polyvinyl chloride या polystyrene और या फिर polypropylene इन में से कौन सा thermoplastic material नहीं है आपको ये बताना है तो friends I hope आप लोगों को बड़े अच्छे से पता होगा कि ये जो polyvinyl chloride या polystyrene और या फिर polypropylene ये तीनों जो आखरी के जो तीन हैं ये तीनों आपके एक thermoplastic material है सिर्फ इस question के हिसाब से जो polyethylene है यही एक ऐसा material आता है जो की एक thermoplastic material नहीं है ओके friends आगे बढ़ते हैं अगले question में आप से चारपी test के बारे हम पुछा गया है material science में हम लोग किसी भी material की कौन से property चेक करने के लिए चारपी test को conduct करते हैं बताएए friends क्या ये toughness को चेक करने क्लिक की जाती है या फिर creep strength के लिए या fatigue strength और या फिर elastic strength friends आपको पता होना चाहिए कि चारपी test को करने का उद्देश है किसी भी material की toughness को चेक करने का होता है चारपी test को करने का उद्देश है किसी भी material की toughness को चेक करने का होता है तो ये चीज़ें ही राप रखिए ओके ग्रे कास्ट आइरन क्या है ग्रे कास्ट आइरन यह तो प्रेंट्स वैसे देट्टाइल मटेरियल है कि इन में सो कौन सी प्रॉपर्टी होती है ग्रे कास्ट आइरन क्या यह बिटल है यह पिर एलेक्ट्रक्टिविटी काफी कम है या इन मेंसे सभी तो फ्रेंट्स हर बाल ऑल आप ड्रीट्वेश्ट गरेक्ट आइन यह सही नहीं रहता है इस बार यहां पर low electrical conductivity यह आपका correct answer बन रहा है अगला question chilled cast iron के बारे हम पूछा गया है chilled cast iron क्या होता है what is chilled cast iron what is chilled cast iron तो अगर हम दो देखें तो एक ऐसा cast iron जिसकी जो surface होती है एक ऐसा cast iron जिसकी surface wear resistance high wear resistance रखती है उसको हम लोग कहते हैं chilled cast iron एक ऐसा cast iron जिसकी surface high wear resistance रखती है आसानी से wear out नहीं होती है उसे हम लोग कहते हैं chilled cast iron ओके next part में अगर जाएं तो इसमें देखेगा if carbon present in cast iron is partly free and partly in combined state if carbon present in cast iron is partly free and partly in combined state यानि कि किसी cast iron में अगर किसी cast iron में जो carbon present रहता है अगर वो उसका कुछ हिस्सा free हो और कुछ हिस्सा combined state में हो तो इसको हम लोग क्या कहते हैं क्या ये white cast iron कहलाता है या ये grey cast iron कहलाता है या ये molten cast iron कहलाता है और या फिर इनमें से कुछ भी नहीं तो फ्रेंट्स आपके जांकाई के लिए बता दूँ मैं कि ये जो partly free और partly combined state जो है ये आपकी होती है white cast iron free state चले फ्रेंट्स आगे बढ़ते हैं किसी भी अगले question में क्या पुछा गया है अगले question में पुछा गया है non-metallic amorphous solids की जो thermal conductivity होती है non-metallic amorphous solids की thermal conductivity के उपर temperature decrease का क्या असर पड़ता है क्या temperature decrease करने से non-metallic amorphous solids की thermal conductivity इंक्रीज करती है या यह decrease करती है या यह constant रहती है और या कुछ भी कर सकती है increase कर सकती है decrease कर सकती है कुछ भी हो सकता है कुछ पता नहीं है तो फ्रेंड्स आपको यह चीज आइडिया क्लिया होना चाहिए कि जब हम लोग temperature decrease करते हैं तो non-metallic amorphous solids की thermal conductivity increase करती है ओके फ्रेंड्स यानि कि आप लिख सकते हो कि फॉर non-metallic amorphous solids for non-metallic amorphous solids इस thermal conductivity probability proportional of temperature यह जो एमर्फस solids होते हैं, उनकी thermal connectivity temperature के inversely proportional होती है, अगर आप temperature घटाओगे तो thermal connectivity बढ़ेगी, अगर आप temperature बढ़ाओगे तो thermal connectivity डिक्रीज करें, अगला question पूछा है आपसे, कि किसी भी बोल्ट की, किसी भी बोल्ट की जो resilience वाली property होती है, किसी भी बोल्ट की जो resilience property है, वो किस तरीके से बढ़ सकती है, अगर इस बोल्ट की length बढ़ाई जाए, या फिर इस बोल्ट के shank diameter को बढ़ाया जाए, या फिर इसके threaded portion के diameter को बढ़ाया जाए, और या फिर इसका head size बढ़ाई, ठीका फिर्म्स, तो resilience जो property होती है, वो total volume पर आती है, ठीका फिर्म्स, वो total volume पर आती है, तो आप length अगर बढ़ादें, length अगर बढ़ाएं, तो इससे यह फरेट पढ़ सकता है, ओके फ्रेंट्स, अगिला question है आपके पास, कोई ऐसा material, जिसमें, कोई ऐसा material, जिसमें, सभी direction में, चारो दिशाओं में, मतलब हर एक direction में, जो elastic properties हैं, वो same होती हूँ, ऐसे material को क्या कहते हैं, ऐसे material को क्या ideal material कहा जाता है, या फिर ऐसे material को uniform material कहते हैं, या ऐसे material को isotropic कहते हैं, या ऐसे material को practical कहते हैं, चारो तरफ हर, चारो तरफ क्या, बलकि हर एक direction में, आप जो भी डारेक्शन अगर आप देख रहे हो तो उस डारेक्शन में इलास्टिक प्रॉपर्टीज एक ही जैसी है किसी मटियल की तो ऐसे मटियल को क्या कहते हैं अब देखे फ्रेंट्स ऐसे मटियल को हम लोग कहते हैं आइसो ट्रॉपिक याद रखेगा इंपॉर्टेंट कोशन है कई बार कई कम्रेटी जिजाब्स में पूछा जा चुका है इस्टार मार्क कर दे रहा हूं ठीक है अगला कोशन है दे अल्टिमेट टेंसाइल स्ट्रेस ऑफ माइल्ड स्टील कंपेर टू अल्टिमेट कंप्रेसिव स्ट्रेस इस माइल्ड स्टील की हमने टेंसाइल स्ट्रेंथ और शीर स्ट्रेंथ के ऊपर दो कोशन हमने देखे हैं SSC J.E. में ही पिछले कुछ सालों में पूछे हुए लेकिन क्या टेंसाइल स्ट्रेंथ और कंप्रेसिव स्ट्रेंथ में भी कोई रिलेशन होता है हमने तो tensile strength और shear strength का देखा है कि shear strength जो होती है वो tensile strength के 2 by 3 होती है मतलग कि अगर tensile strength 3000 MPa हो तो shear strength जो होती है वो 2000 MPa अब यहाँ पर आपको बताना है कि क्या compressive stress के comparison में जो tensile stress आ रहा है mild steel का ultimate position में क्या उन दोनों में कोई difference होता है तो friends same more less या more or less जो भी पूछा गया है तो इस question का आज़र हो जाता है a part ओके इस question का आज़र हो जाता है a part अगली चीज आप से पूछी गई है the yang's modulus of a wire is defined as the stress is defined as the stress which will increase the lähndh of wire which will increase the length of wire compared to its original length क्या Young's modulus of a wire is defined as the stress which will increase the length of wire compared to its original length क्या NFL 12 D इस question को अभी यहीं छोड़ते हैं हम लोग बाद में इसको देखेंगे इसकी language थोड़ी ambiguous है अगला देखते हैं which of the following material is more elastic which of the following material is more elastic क्या rubber rubber की जो जिसे हम लोग जो कई बार paint वगरा पहनते हैं उसमें elastic लगी होती है उसमें elastic लग रही होती है तो वो elastic कई बार rubber की बनी होती है तो क्या rubber या फिर प्लास्टिक या फिर brass और या फिर steel इन चारों में से कौन सा material है जो की ज़्यादा elastic है most elastic सबसे ज़्यादा elastic है कौन सा material बताएए प्रेंस यह 39th नंबर question है इसका answer हो जाएगा deep part steel will be the most elastic material among these four materials steel की elasticity बहुत हाई होती है steel की elasticity बहुत हाई होती है rubber, plastic और brass के comparison आगे अगर बढ़ें तो next question में देख सकते हैं next question में पूछा गया है कि the property of material the property of a material which allows it to be drawn into a smaller section वो property जिसकी बज़ा से कोई भी material एक smaller section में draw out किया जा सकता है उस property को क्या कहते हैं क्या इसे plasticity कहते है या इसे ductility कहते है या इसे elasticity कहते है और या फिर इसे malleability कहते है तो friends इसका answer आपको पता होना चाहिए कि बड़े section से छोटे section में change होते समय बड़े section से यहां से यहां पर जो हम लोग आए है इसमें क्या हो रहा है इसमें height कम हो गई पहले height यहां तक थी अभी height यहां तक हो लेकिन पहले जो diameter था वो कम था अभी diameter बढ़ गया है यहां पर एगर मैं कहूं कि इसकी height है कि डामीटर है डीवन और हाइट है एच वन और इसकी height है एच टू और डामीटर है डीटू तो यहां पर ड्रॉइंग में क्या हुआ दीटू जो था वो डीवन से बढ़ा हो गया और एच टू जो था वो एच वन से छोटा हो गया तो इस case में इसे हम लोग कहते हैं drawing और यह जो drawing की property होती है यह malleability की वज़ा से किसी भी material में आती है ठीके friends drawing की property malleability की वज़ा से किसी भी material में आती है आगे वरते हैं next question में पूछा गया है कि इन में से वो कौन सा material है जिसकी work hardening होने की tendency काफी जादा हुँ है high tendency of to get work hardened क्या lead क्या Aluminium क्या Brass और क्या Twist इन चारों में से वो कौन सा material है जिसकी इन चालों में से वो कौन सा material है जिसकी work hardening अच्छे से हो जाती है वो है brass friends उस material का नाम है brass जिसकी work hardening काफी अच्छे से कराई जा सकती है अगला question है cemented carbide ceramic diamond और alloy steel cemented carbide ceramic diamond और alloy steel में से hardest known material कौन सा है तो friends मेरे ख्याल से इस question का इदम सही answer आना चाहिए आप सभी लोग के तरफ से क्योंकि ये एक ऐसा question है जो कि मेरे ख्याल से class 10th के student से पूछा जा तुम वो भी बता सकता है आपको इसके लिए किसी भी diploma या degree की जरुवत नहीं है सब को पता है अच्छे से आसानी से पता है कई लोगों को कि diamond अर्थ पर मिलने वाला सबसे hardest natural material होता है और इन चारों में तो obviously होता ही होता है आगे बढ़ें next question में पूछा गया है कि इन चारों में से वो कौन सा material है जो कि isothermal hardening से प्राप्त किया जाता है क्या cementite है या क्या sorbite है या फिर क्या true site है और क्या फिर ये benite है आइसो thermal hardening के दौरान cementite sorbite true site और benite में से क्या बनता है तो friends आपको पता रहना चाहिए कि hardening process के दौरान benite का formation होता है तो यह हमारे question का answer हो गया अगला question पूछा गया है कि इन चारों में से किस का melting point temperature बढ़ाने पर सबसे पहले melt हो रहा हो कौन सा material है इन चारों में से किस material का melting point lowest है क्या वो लो कास्ट आइरन क्या वो हाई कार्बन क्या वो हाई कार्बन स्टील क्या वो कास्ट आइरन और क्या वो रॉट है तो देखें फ्रेंट्स जन्रल नॉलेज़ वाली बात है कि 1450 दी कास्ट आइरन का melting point होता है जो कि इन चारों में सबसे lowest पाया जाता है तो आप लोगों को यह चीज़ें ध्यान में रखने चाहिए ओके अगला question जो आपसे पूछा गया है next question जो आपसे पूछा गया है वो यह पूछा गया है कि इन चारों में से वो कौन सा material है जिसका इस्तेमाल हम लोग घर पर बरतन बनाने के लिए household utensils बनाने के लिए करते हैं क्या यह डूरेलियम है या फिर हेंडालियम है या फिर गामा एलॉय है और या फिर magneleum है magneleum friends आजकल नया आ गया है पहले तो हेंडालियम था लेकिन आजकल magneleum आ गया है ज्यादा सुटेबल है तो आपको इसी पर टिक लागा है ठीक है अगला एक और question देख लेते हैं इस question में पूछा गया है कि इन में से वो कौन सा material है जिसमें कि टिन टिन एक एलॉइंग इलिमेंट की तरह से नहीं आता है इन चारों में से चार क्या तीन ही में से चौथा तो ओल आप्शना खरेक्ट है तो इन इन में से कौन सा material है जिसमें कि टिन एक एलॉइंग इलिमेंट की तरह से नहीं आता है तो इसका answer हो जाएगा डीपार्ट तो बस आज के discussion को हम लोग यहीं पर stop करते हैं आई होप आपको आपने काफी enjoy किया होगा और काफी सारी अच्छी चीजें भी सीखी होंगी तो यह थोड़ा सा ऐसा करते हैं दो तीन कोशन और कर लेते हैं पचास तक इसको complete कर लेते हैं अब देखी इसमें पूछा गया कि microscope के अंडर जब हम लोग किसी भी ferrite material को microscope से देखते हैं तो वो कैसा दिखाई देता है क्या वो एकदम सपेद दिखता है या फिर थोड़ा सा light color का दिखता है या फिर dark color का दिखता है इसमें से कोई भी तो friends definitely जो ferrite होता है जब microscope से देखा जाता है तो थोड़ा light color का दिखता है नेक्स्ट कोशन है कि और स्टेंपरिंग प्रॉसेस के द्वारा हमें कौन सा structure प्राप्त होता है क्या हमें सोरबाइट मिलता है क्या हमें बेनाइट मिलता है क्या हमें martensite मिलता है और क्या true sight मिलता है तो friends और stempering से बनता है क्या ये बनता है बेनाइट मैं आपको जब पढ़ाओंगा material science में heat treatment तो सारी चीज़ें one by one हम लोग देखें ओके अगली चीज़ पूछी गई है कि इन में से वो कौन सी प्रॉसेस है जिसको करके किसी भी स्टील को बहुत जल्दी बहुत कम समय में हार्डन किया जा सकते है क्या यह कार्बुराइजिंग है क्या यह साइनाइडिंग है क्या यह इंडक्शन हाइण और इनमें से कोई भी है तो तो हाड़निंग कराने के लिए हाड़निंग कराने के लिए आगे और पूछा कि इनमें से वो कौण सा material है जिसके पास acids के लिए relevant resistance होती है क्या वो param alloy होता है क्या वो param alloy होता है क्या वो constanton होता है क्या वो hast alloy होता है या वो monal metal होता है तो फ्रेंट्स यह सब knowledge based questions हैं यह सब आपको सीधे सीधे रटने होते हैं यह हैस्ट और आ है जिसके पास acids के लिए excellent resistance होती है ठीके फ्रेंट्स जिसके पास acids के लिए excellent resistance होती है तो बस बढ़ी आसानी से इसे note कर लीजे बहुत ही simple question है आपको बहुत आसानी से आप इसे कर सकते तो फ्रेंट्स बस इस आज के discussion में इतना ही इस discussion को हम लोग अब यहीं पे stop करते हैं और कल हम लोग आगे के चीज़ों को देखेंगे तो फ्रेंट्स जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि हमारे unacademy का एक दूसरा पेपॉम भी है जिसको हम लोग plus के नाम से जा पेमेंट करके कई सारे जितने भी कोर्सेज अबलेबल हैं उस सारे कोर्सेज को आप देख सकते हैं आपको क्यों वाले time duration के लिए पेमेंट करना होता है कि मुझे one month, three month, six month, one year या two year के लिए subscription लेना है अब उस time duration में unacademy plus के उपर आप जिस section में हो, gate ESE में हो तो gate ESE के जि इतने भी teachers हैं आलोर इंडिया बर में चाहे पुराने teachers जिनको 20-20 साल का experience है या कई सारे मेरी जैसे जो 10 साल के experience वाले हैं या फिर कई सारे इकदम नए young energetic teachers इन सबका material अगर आपको देखना है तो वो सारा material आप देख सकते हो और choose कर सकते हो कि कि किस teacher का पढ़ाया हुआ तरी इसके लिए हमें करना क्या पढ़ता है इसके लिए हमें unacademy का learning app हमें download करना होता है और इस learning app को जब हम लोग डाउनलोड करते हैं तो वहां से फिर हम लोग इसका goal चूज करते हैं कि हमें किस community exam के त्यारी एक बार जब गोल चूज कर लिए तो उसकी बाद फिर हम लोग language subscription में यह देखते हैं कि कौन सा subscription लेना है क्या एक महिने का तीन महिने का च्छे महिने का बारा महिने का या 24 महिने का यहां पर आपको दिखाय भी गया है इन सर्किल करके और यही reality भी है कि हमारे maximum students जो हैं वह बारा महिने वाला जो subscription उसको follow करते हैं उसको पसंद करते हैं इस को स्टार्टिंग में बताया था कि मेरा एक कोड है सर्वेश 11 या फिर मेरा एक और कोड है सर्वेश 10 कि को कि इन दोनों कोड में से आप किसी भी कोड को इस्तिमाल करें और कोई भी प्लस पे कोई भी कोर्स पर चेस करें तो आपको instantly 10% का discount मिलता है तो आपको instantly 10% का discount मिलता है और ये जो gate EAC का जो one year का subscription जो unacademy की तरब से 25,000 रुपई का है वो आपको पढ़ जाता है 22,500 रुपई का पच्छिस सो की आपको instant discount मिलता है अब ये जो 22,500 रुपई है ये आप internet banking या UPI या कई सार वैलेट जैसे की पेटियम प्रीचार्ड से भी आप payment कर सकते हैं वन टैम में single payment भी कर सकते हैं अगर आपके पास पैसे नहीं है तुरंत आपके पास इस से पैसे नहीं है तो आप क्रेडिट कार्ट के थ्रू भी payment कर सकते हो आप क्रेडिट कार्ट के थ्रू पैमेंट कर सकते हो आप तीन महीन credit card से खहिने पर आपको एक पैसे का भी आपको ब्याज नहीं देना पड़ता है इंट्रेस्ट नहीं देना पड़ता है यह सबसे important बात है याद रखिएगा तो friends यह रहा मेरा referral code service 11 और एक दूसरा मेरा referral code है service 10 इन दोनों को याद रखिए इन दोनों को याद रखिए इन में से किसी भी को भी आप यूज करके मेरा प्लस पे आप कोई भी कोर्स आप जोइन जड़ सकते हैं और आपको 10 परसेंट का instant discount इसा नहीं कि service 10 को यूज करने पर 10 परसेंट बिल्कुल भी confused मत होईएगा इन दोनों को ही इस्तेमाल करने से आपको 10 परसेंट का ही discount मिलता है तो जाएए friends और कई सारे courses जो आपका इंतला करें जिनका यूज करने से आपकी preparation कापी अच्छी हो सकती उनको आप purchase कीजिए ठीक है friends तो बस इस वीडियो में इतना ही इस वीडियो को आप यहीं पे stop करते हैं आगे चलते हैं कल फिर से मुलाकार करेंगे तब तक के लिए wish गुड़ लख and thank you झाल